साल 2007-8 की बात है। भारतीय क्रिकेट टीम चार मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर थी। ऑस्ट्रेलिया ने पहला मैच तीन रनों से जीत लिया था। दूसरा मैच सिडनी में 6 जनवरी 2008 को खेला जा रहा था और इसी मैच में Symonds लगातार harbhajan सिंह को उकसाने की कोशिश कर रहे थे, जो कि अक्सर ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों की टैक्टिस में शामिल होता है, ताकि विरोधी टीम को मैदान पर मेंटली परेशान किया जाए और खेल से ध्यान भटकाकर खिलाड़ियों पर काबू पा लिया जाए। इसी नोकझोंक के दौरान Symonds ने आरोप लगाया कि harbhajan सिंह ने उन्हें मंकी कहा और harbhajan सिंह पर तीन टेस्ट मैचों का प्रतिबंध लगा दिया गया और मामला सिडनी कोर्ट तक पहुंच गया। इसके बाद ऑस्ट्रेलियाई मीडिया लगातार harbhajan सिंह के खिलाफ उल्टी सीधे बातें लिखने लगी। BCCI भी दौरे को रद्द करने की बात करने लगा, लेकिन सिडनी कोर्ट में हुई सुनवाई के दौरान जब इस बात की कोई खास सबूत नहीं मिले कि harbhajan सिंह ने Symonds को मंकी कहा है, वहीं पर इस मामले पर रोक लग गई और ये पूरा मामला क्रिकेट की दुनिया में monkey gate vivad के नाम से मशहूर हो गया।